अलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक तो मैं चानल आई होप और यू डूइंग वेल गुड मॉर्निंग बाइद वे मैं हूँ अभी मैंग दोनल्स करम बुली में मेरे साथ और बंदेलों का वेट कर रहा हूं मैं फ्रेंड्स आने वाले जो गुजरात के गुजरात राइड मेरे और थोड़े बहुत अच्छे लोग एड़ हूए तो यह राइड एक्चली मैं जाने वाला हूँ भीमा शंकर विट आल माई फ्रेंड्स लवली फ्रेंड्स जस्लाइक यू तो क्या है ना कि यह राइड जैसा मतलब राइड राइडर्स कम्यूनिटी में इतना गहराई में जा चुका हूँ मैं कि और गहराई मैं डूबना चाहता हूँ क्योंकि क्या है ना कि जो एक्जिस्टिंग राइडर्स है वो तो आते ही है राइड के लिए और अभी कुछ और नए राइडर्स भी मिलने वाले है नए दोस्त बनने वाले है तो इट कीप्स ओन गईग यू आते हैं जो लाइक एक इस अ कंटीनियुस तिंग एक और राइड मेरे नए दोस्त बनते जा रहे है अभी भी फिलाल है रही है अपी तो में प्रेंड और गोटने ही तो आप में यू रही है नए फ्रेंट के वहाल बजा रहता है इसके लिए वह हान बज़ रहता तो बाई है riders, Himalayan रहेगा, Royal Enfield, KTM, और कौन-कौन सा भाइक है, Hero भी है, Hero Honda है, so I'm waiting actually, वो लोग first meeting point में मिल चुके हैं, वो लोग, I'm at the second meeting point right now, बीमा शंकर एक ऐसे जगा हम लोग जाने वाल है, जो मैं चार-पाच बार जा चुका हूँ पहले actually, but वो मार्शेजगाट के रूट से जग गया था मैं, तो यह first time मेरा experience रहने वाल है, चाकन, तड़ेगाओ, यह रूट से मैं जाने वाल हूँ आज, so let's see guys, आगे climate तो अच्छा है काफी, so basically climate at Navi Mumbai is 23 degrees, और actually moderately polluted है, सुबह इतना तौरा था, तौरा था या pollution था पता नहीं, मतलब smell तो आ रहा था, pollution था, साफी अध तक pollution था, 74% humidity है, so let's see guys, अभी आगे temperature थोड़ा कैसा रहेगा पता नहीं, अभी तक तो थंडी शुगी नहीं हुई है, by the way, बीच में थंडी आई थी, but I want to say guys, कितने जनों ने फटा के फोड़े यार, इतने फटा के फोड़े की वर्मी मैसुज होने लग दी यार, थोड़ा कम पटा के फोड़े अच्छा रहता, थोड़ा एको फ्रेंडली रहता, ग्लोबल वर्मिंग थोड़ा कम हो जाता, but anyways guys, कोई बात नहीं, आपने एंजाइ किया, दीवाली अच्छा गया रहेगा आप लोग का, चलो guys, टेंपल्स ओपन हो गए, तो टेंपल्स में एक दो टेंपल्स विजिट करेंगे, अभी हम लोग, तो में हम लोग ने डिसाइड किया है कि भीमा शंकर करते हैं guys, लेट्स गो, basically हम लोग को निकल ते निकल ते बज़ गवे हैं, almost 8, 7.56 to be precise, आठ बज़े हम लोग निकल रहे हैं भीमा शंकर के लिए, मुझे ये मेरे राइडर्स ने वेट कराया है, कितना टाइम, एक गंटा, शाथ बज़े एक्ज़े में आया था है या पर, कोई बात नहीं, काफी सारे राइडर्स आप देख सकते हैं, हार्ली डेविड्स ने वेस्ट बेंगल से एक आया बन्दा, और ये वैस सब पूने से लगते हैं, है मेच 14, वाव, राइड के बिगनिंग में क्या मजा रहे हैं, वाए मजा, एक तम अमेजिंग, नाइस ग्राफिक्स मैन, पार्ली डेविड्स ने लिया तो क्रिस्टम से, डिजाइनिंग रहना ही मंगता है, प्लेइन डिजाइन रहेगा तो मजा नहीं है कुछ भी, आज यू कन सी, इट इस संदी और बहुत सारा ट्राफिक है, अधसे जाड़ा ट्राफिक है, इतना ट्राफिक है कि लोगोंको सिगनल, फॉलो करना पत रहा है, अधरवाइस ट्राफिक कमो तहरो कैसे जना नहीं किया, तो भी चलता है बठ पिर भी, आपको सिगनल फॉलो करना जुरूरी है, उलाच भी, से सबसे चले बहुत मुए, जाकेट पहना है और ब्लुटेट भी लगा हुआ है आफी अच्छा फीलिंग है जाकेट का बाइदेवे एक तम फिट एक दो ऐसा इतना इतना सेफ फील कर रहो ना मैं नेक्स्ट लेवल सेफ फील कर रहा हूँ एक जो पहला जो मेरा एर जीटी जो था इससे त्री ताइम्स इस लेवर थिकनेस है यह सेफ्टी प्रोटक्टर जो अंदर जाकेट का वे थी ताइम्स थिक है याईस आज मैंने नटिस किया वाई इसका थिकनेस थो अमेजिंग है वाई सी ए लेवल टू इच अलवाइस अभी मैं आप फॉल्वर को अपने कुछ रूल्स राइडिंग रूल्स और मिलते हो आपको डायरेक्ट में नाश्टा जहां को हम लोग करने वाले अब फॉल्स दोस्तों हम लोग इमेडिटली जैसे हम लोग राइड स्टाट किये तीन चार किलोमेटर आगया खे डायरेक्ट हम लोग भूक लगा सब लोग को और हम लोग विसावा होटेल में पन्वेल हां ठीक है पन्वेल स्टी स्टांड के सामने ही एक्जक्ट है याप प पर पर बेसिकली हमारा सब नाश्टा ओग रहा है लिए अभी प्रेक अदर्शान आने वाल है अचली आदे रस्ते तक ये रहा अपना दोस्त अपना भाई सबकूच प्रशान हमारे साथ तड़े का उतक आने वाल है माल फेष्ट कर लिए पामसेट सब स्क्रास कर लिया कामशित के आप अभी तर्यगाओ के आप पर पहुच गया हम लोग आल्रेड़ी अभी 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 तर्यगाओ के जंक्शन पर पहुच रहे है थोड़ा भी बाइक चलाने शुरू हो गए ना तूरा वेंटिलेशन एक रहो मस्पील होते है अंदर अभी अच्छा मलब हवा अंदर जा रहा है सर्प्राइजिंगली इतना इतना कॉलिटी का पॉलिस्टर हो के भी और मैंने बाइदर पहना हुआ है एक दो लेयर्ज अचली अपने टीशेट्स पेना है जो मैंने कालन जी का ब्रीडेबल टीशेट्स रहते हैं वो पहना है एक संप्रोटेक्टर है 50 परसेंट संप्रोटेक्टर का फुल स्लीव स्पना है उसके पर हास्लीव स्पना हुआ है वो दोनों ब्रीदेबल है तो उसके वज़े से काफी अच्छा फील हो रहा है उसमें थोड़ा भी हवा चले जाए ना अंदर इतना सर्कुलेशन हो जाते हैं अमेजिंग सोचा नहीं तो ऐसे होगा मस्पील कर रहा है एक दम बाइक जैसे चलाते हो ना अस थंदा सर्कुलेशन अंदर फील होते है अधर प्रफ्स अधर जाए और कालें जी का क्या है यह को फुल स्लीज का वो साथ जिए प्रफ्स टीशिट परना है वो तो 2.99 का है बहुत ही सस्ता है प्रफ्स टीशर्स यह दीगत लंगा उपको मिल जाए वा तोड़ा बड़ा गरूप ने के नाते हम थोड़ा आगे पिछ ओते रहते हैं तो यह आत दिखा आत देखा हुआ पाले इनको हाद देखा हुआ हाँ इनको हाँ अटा देखा हाँ नहीं आत अलए जालो है आतालो ह प्राउजसे हैब यह अपना प्रणपृट Difu कज़िएन इतने शार आट्न दस वह वाय भाहो वार एक टी ब्रेक होने वाला है और यह की पहला है वो दिया वो ब्रेकफास्ट यह दोनो था करेक्ट करेक्ट मेरे सब्सक्राइबर्स और वीवर्स यह रहा मेरा चाय का दुकान मेरे सब्सक्राइब का दुकान मिल गया क्या वात है परस्ट इम ऐसा नाम कई बिजनेस में देखा ही नहीं था मेरा मेरा सब्सक्राइब बिजनेस को मेरे को फ्री में मिलना चाहिए अगर प्रशन आओ प्रशन तो बेसिकली गाईज हम लोग फिर से बिचर गए थोड़ा बहुत वह लोग जल्दी निकले और मेरे साथ जो प्रशन था उसके ज़से थोड़ा डीले हो गया शेटे चाहा पीने के बाद और सब लोग एक साथ आगे निकल गए मैं सोचा उन लोग ने भी यह लेफ्ट लिये लिया रहेगा और वहाँ पे रुके कोई नहीं थे तो मैं एक्टम इंटिरियर से आ रहा हूँ गया इस लेक यह काफी अंदर अंदर से पोल्टी है लार्सन एंटीट ब्रो का पीछे अप् क्या वीव है नजारा तो देखो लोग यह पे कपड़े दोरे मच्छी पकड़े मामा आगे एक क्या वादे क्या वादे आई हाई हाई नजारे अजन्ट इट ब्यूटिफुल अपना महाराष्ट्रा कर रूरल पड़े असता अच्छा है गोच अलाग ढूंड के निकला मैं काफी एक्स्ट्रीम शॉट्कट वे से मैं आ गया हूँ गूगल माता ने ऐसा शॉट्कट बता दिया है तो इसा शॉट्कट यार कभी अभी टेंचन आ जाते हैं मुझे चाहिए पेट्रोल पीचे दो पेट्रोल बम गए बट मैंने आवाड किया अच्छा अभी 500 मेंटर्स पे गूगल माता ने बता है कि लेफ्ट लेना है ऐसा लग रहे है मैं बहुत जल्दी बहुत जाओंगा उनलोक से आई होब सो अच्टर्न लेफ्ट यहां पे किदर लेफ्ट है ओके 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 शीरोली पाइट कड़ूस तुरे गाओ कोड़े तुरेगा हो करे टरनस left अ Aa आई गूगल माता बोल रहे है दो किललोमेटर के लिए कंट्यनिव कीजिये तो किलमेटर के अदर गूगल माता हमको पेक्ट्रल आपम भी दिलाएगे, प्लिज मेरवानी होगी, रिजर्व में चल रहा है गाड़ी, और होपफुली 20 किलोमेटर चल जाएगी, लेट सी, गाओ खेड़े में से चलाने को मज़ा ही आ रहा है यार, बहुत मस्त, लोना लग है, आसपास इतना ब्यूटिकुल प्लेसे से, तया में जाएगे, पैपलवाड़ी, नाइस, कितना सुकून है यांपे, कुछ प्राइफिक नहीं, कुछ नहीं, जाध है, ग्रीनरी है, मस्त, ठंडी ठंडी हवाल लग रही है, इतना धूप होने के वावजूद कुछ पसीना नहीं आ रहा है गरम हुआ नहीं है इतनी थंडी भी नहीं है बट प्लेजेंट है क्लाइमेट क्या बात है बादल आ गए का है है मेरी जान बचाली HP लव यू HP हा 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 400 मेटर्स में लेफ ले लूँगा फिलाल गोगल माता हमको पेट्रोल भी भराना है थोड़ी देर इश्राम कीजिए ओके फुल करा गया इवरी टाइम गईज जब भी पेट्रोल भरते हो न आप तो ये करना है बाइक से नीचे उतरना बहुत ज़रूरी है अधर्वाइस वो फायर पकड़ने का चांसे जरता है इसके लिए साच्छे करो ना साच्छे बास बास साथ सो में फिल हो गया गईज और ये पॉकेट का एडवांटेज है इतना बड़ा पॉकेट में बेढ जाता है फटक से लेना पड़ेगा ग्लोस यह फट जाएगा कभी भी इतना रफ यूस करता हूना में ग्लोस चलो गाइस गुगल माता ने बोला है आगे से चार सो मिटर पे लेफ टन लेने बोला था ब्रिज़ा ब्रिज़ा भाई आराम से चलाओ ब्रिज़ा जी ड्राइवर अमें ऐसे देख रहा था भाई क्या-क्या पैन के रखा ये भाई सबने अरे ये डंपर ने पुरा ब्लॉक करके रख दिया है यार आगे पुरा रोड खा लिया थोड़ा सा ये गाउ मैं से बाहर आ गया मैं और ये इंकलाइन थोड़ा शुरू हो गया बढ़ी ये रोड बारिश में आता ना यार कस्तां से मज़ा आता था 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 मक्कन रोड है वैसे बाई-दवे रोहित मुझे फोन किया वो लोग मेरे लिए रुके थे अच्छली बाई-दवे ये रूट इस अमेजिंग यार रोड बारिश में क्या मस्त ग्रीनरी रहगा ये इसेड आपर फेंसिंग अगरा लगा हुआ है प्लॉटिंग अगरा किया हुआ है वाउ इस बीटिफुल आप आप ये बीटिफुल इस बीटिफुल इस बीटिफुल यार वाउ वाउ इस अमेजिंग अमेजिए इस राइड रुछी फ्रैंकली स्विकिंग मैं थोड़ा अलग रुट पे आया आइसोलेटेड जगा देखने मिलाया कसम से लइक सीरियसली ओ माई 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 सायादरी वैली सायादरी माउंटेंस लाइक अमीजिंग यार लाइक सीरियसली लाउट लिटल बिट वाउ ये देखो घर लेको यार कितना मेहनत करते हैं लोग धूप में आप में से कितने लोग ऐसे घर में रहे चुके हैं एक लिस्ट वन नाइट इन यार लाइट इस विलिंग तो कमेंट प्लीज कमेंट ऐसा घर नहीं ये तो पूरा ब्रिक से बन्दा हुआ है वो पीच्छे जो गया वो गहर वैसे घर में कितने लोग रहे है मेरे गाओं में जाता हूँ तो मेरा गाओं मैं कभी एक दिन आपको फुरसत से बताऊंगा उसके उपर एक डॉक्यमेंटरी ज़रूर बनाऊंगा मेरे गाओं में तो पूरा एक वाड़ा है अमलों का फैमिली का एक रोहाउस भी है डुपलेक्स फुरसत में कभी उसकी कहानी सुनोंगा मैं ज़रूर वहाँ पर भी एक पोल्ट्री है और यहाँ पर चिकिन दबा के खाते हैं लोग दबा के एकदम खेत खलियान में ट्राक्टर चल रहा है हरियाली देखो हरियाली भर भर के हरियाली है यापर छोटे छोटे से मंदीर छोटे छोटे पेड छोटे छोटे से घर उसके बाज़ में ठीक दुकान है सो गाओ के स्कूल का यह हालत है गाईस यह स्कूल था पीछे बहुत बुरी कंडिशन में है फिर भी गाईज सोचो यहां से पढ़ने वाले बच्चे लोग कभी-कभी यूवेस चले जाते यूट बिलीव इट ना मेरे खानन में कोई-कोई है ऐसे लोग I really feel very proud of them solar panels लगए स्ट्रीट लाइट के लिए हाल्या महराटी में हम लोग बोलते हैं ऐसे मस्त्र हाल्या windmills दिखाई देने लगए है गाईज rural development थोड़ा बद हो गया है थोड़ा बद बाकी है windmill तो लग गया है रस्तों की थोड़ी मरम मत करनी बाकी है सर्कार प्लीज ध्यान दीजिए ऐसे रस्तों पर गाउवालों पर और थोड़ा बद schools पर ध्यान दीजिए मेरबनी कीजिए प्लीज थोड़ी सी मेरबनी कीजिए प्लीज humble request हम जैसे लोग ऐसे आफ ऐसे रस्ते पर चला सकते हैं बड़ सोचो अगर गाव में कोई बुजर्ग है और उनको एमर्जनसी आ गया ट्रीटमेंट करना हो या तो फिर प्रेगनेंट लेड़ी हो क्या कर सकते हैं ऐसे हालात में हालत बहुत गंबीर है बट सिर्फ हम सोच सकते है बट इसको सुधारना कौन करेगा इस स्वधेश जैसा मोहन भारगव ऐसे कोई आने चीए 100 लोगों की वैसे जरूरत है 100 क्या 500 लोगों की जरूरत है वैसे मोहन भारगव जैसे देख रहे हो कैसे गोल्डन वेलवेट जैसा कर रहे हैं आपर कोई बात नहीं मैंने कंट्रोल कर लिया और मज़ा था एक ऐसे शांथ जगे पर आया हूं मैं कि इतना सन्नाठा है इतना सन्नाठा है कि कान फुल ब्लिंग करके साउंड आ रहे है बस मैं टोर की नहीं है अब क्या करूँ तो यह गाइस काकुबाई टेंपल है तो रुक्य मैंने थोड़ी साहस ली और आपको इंफोर्मेशन मैंने बता दिया कितना खूब सूरत है यह टेंपल तो यहां से एक अलग फील अलग अलग अडवेंचर शुरू हो जाता है मेरे आगे ट्रक गया मैं सोच रहो कुछ दिर रुकूँ परकाज नया जाकेट है नया ब्लुटुथ है दूल उड़ाना नहीं है बाइक पॉलिश की है तो दोस्तों यह देवस्थान जो है भीमा शंकर यह काफी जगह से जा सकते हैं आप कल्लान से भी रूट है पन्विल से भी रूट है कल्लान के आगे मार्शेजगाट के वास से जाके आ सकते हैं मैंने तो साहस एकदम नेक्स लेवल का कर लिया है कि कुछ अलगी रस्ता डूण के निकला है मैंने और यह काफी आइसलेटेड रूट है यहां पर गाड़िया बहुत कम है बहुत कम आई है वीव देखो ना अभी थोड़ा और कास्ट भी हो गया तो एकदम ठंडा ठंडा फील हो रहा है आपर आई है है क्या बात है क्या बात है क्या बात है क्या बात है देखो तो सही इससे कहते हैं नजारा गाईज इससे कहते हैं नजारा कुछ दिर पहले पहार के उस तरफ था अब मैं इस तरफ हूँ और शायद से वो कोने में उपर दिख रहा है ऐसा लग रहा है कि वो ही भीमाशंकर है मंदिर इनसे पूछ लेते हैं चलो का का दे वर्थी दिश्थे थे चा एका बीमाशंकर मौ बीमाशंकर कुटन रहे चाएं अगाव अगे तो गाव में से लेफ लेना है पर लेट सी कौनसा गाव आते आगे तो गाईज यह एक कुड़े गाव है कुड़े पीछे एक जनाब ने मुझे कहा था कि आगे गाव आएगा यही वो गाव एक कुड़े कुड़े गाव को मैं क्रॉस कर रहा हूँ थोड़ा बत कर दिया यह गाव का थोड़ा आउटकर्स थोड़े घर है आपने यहां पर भी सोलर सिस्टम लगा हुआ है सोलर पनल लगा है स्ट्रीट लेट के लिए इस रेली नाइस इस रूट इतना खास नहीं है कोई-कोई जगे पर रोड इतने अच्छे नहीं है पर अपनी बाइक परफार्म कर लेती है और मेरा जो लंबर बेल्ट है वो बड़ा काम का है यहार मतलब जो मैंने जाकेट लिया है उसके अंदरी लंबर बेल्ट आया है जो मैं पहना हुआ हूँ और थोड़ा भी जर्क फीलने हुआ है बाइक को मुझे और मैं काफी कमफोर्टली चला रहा हूँ इसा लग रहा है बाइक तूड़ जाकेट मैं रेकमेंट जरूर करूँगा प्लीज तो गुड़ी के बाद में एक छोटा सा घाड आता है यहाँ पे एकदम छोटा रेलिंग फिंसिंग काफी अच्छा किया है यहाँ पे जहां पे भी टर्न जाते है आपका भी दिखाता काफी अच्छे से किया है बेट ओ सिर्फ उतना क्यों किया है रोड क्यों नहीं बना है रोड ऐसा लग रहे है दोस्तों लाइक 50-60% काम हो गया था और सिर्फ हाट टार डालना रह गया है बस और वही जो कांट्रक्टर रहेगा भागया रहेगा हादा काम करके ऐसे होता है अधा अधूर काम अधा अधूर काम अधा प्लेजेंट विव यार एसे दिस क्या रोड्स है अमेजिंग जो नेचर का ब्यूटी है ना गसम से आपको घर से निकलना ही पड़ेगा बस अब देखने के लिए लिए लुक अट दिस आ पर अच्छे से कैंपिंग कर सकते हैं मस I remember this route guys अभी हम बहुत ही जल पहुशने वाले हैं बहुत नजदीक आगया हूं मैं बीमा शंकर टेंपल के या पर हफी नारो रोड है तो फोर विलर से आएंगे तो प्लीस संभाल के लब इस रोड यार सिरिसली राइडर के लिए बीमा शंकर तो बनता है मैं और एक बर बीम एक्स्प्लोर किया है तो वो रूट के बारे में जादा नौलेज दिया हमने आपको So yes guys काफी उपर तक तो आगया हम अभी Really enjoying this road यार अकेले है तो क्या गम है चाहे जो भी हो एदास था बस एक जरा साथ हो तेरा तेरे तो है हम कब से सनम अकेले है आओ आओ अप्टा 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 रोमेंटिक मूड में आ गया तो थुड़ावत कोई बात नहीं अपने बाइक स्ट्रॉंग है ATM performing really very well ओ ये लोग भी आगय है हमारी जैसे यात्री भक्त लोग आ रहे है बारा जुतिर लिंग में से एक भीमा शंकर दिवस्थान ओई होई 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 क्या बात है दोस्तों देखो कितनी जाड़ी है इतना ग्रीनरी है क्या ब्यूटी है अन्स राइड आमेजिंग गाड़ी से आओगे ना अभी एसी मत जलना इसी नाचरली एसी फील हो रहा है याप यार मैं बाइक पाव फिर भी एसी है यापर नेचर्स ब्यूटी अल्मोस्ट रीच्ट भीमा शंकर आहाहा आमेज जेरो फोर भाई ठाने से उबर करके आ रहे है आपे लोग को अभवान गाइस पैसे थोड़े खर्च करो आजाओ इतने मस जगह है पिकनिक को पिकनिक हो जाएगा दोस लोग से मिलना भी हो जाएगा काफी क्यूट बेबीज है बहुत सारे मंकी बैटो हुए ये कामेरा जस्टिस नहीं करेगा I know that बट फिर भी कोई बात नहीं एक तो पीछे दिखा दिया आपको तो मैं बोल रहा तो पिकनिक को पिकनिक हो जाएगा बगवान के दर्शन हो जाएगे नेचर में आप थोड़ा सास ले सकते हो आपकी इम्मुनिटी थोड़ी स्ट्रॉंग होने के चंसे से जाएगे बीमा शंकर खुल गया है बाइगे नट पर सिनियर सिजन्स यस गाइज नट पर सिनियर सिजन्स सारी दिखाएगे